ठुकराने वाला पुरी तरह से रोएगा हेलो फ्रेंट्स लोटीव चुटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तो कुछ लोगों को कई बार ये सवाल होता है कि हाउ टू गेट लॉस्ट लोग यानि कि जो प्यार हमने खो दिया है उसे वापस कैसे पाए दोस्तो जब भी ये रिस्ता बनता है तो वो तीन चीजों पर बनता है हेल्थ, वेल्थ और नेचर जब भी हम अच्छे दिखते हो, अच्छे हो, हमारे पास कुछ पैसे हो हम जिसे अच्छे से यूज़ कर पाए हमारा नेचर कैसा है ये तीनों चीज़ पर हमारा रिस्ता होता है तो जब भी ये तीनों चीज़ में से कुछ गर्बला जाता है तो ज़्यादा ये संभावनाई बन जाती है कि आपको कोई छोड़ कर जा सकता है समझ लीजिए कि आपकी हेल्थ खराब हुई है पर सामने वाला चला गया ये आपकी वेल्थ ये आपका नेचर उनको बाद में पता चला गया आप तो इस बामले में बहुत गुसा करता है ऐसे वैसे जिद्धी है वो चले गए तो वो ठुकरा के चले जाते हाला कि हर वक्त आपकी गलती नहीं होती वो कई बार साथ नहत दे पाने में नाकामियाब हो जाता है जिसकी वज़ा से ये होता है तो वापस कैसे पाना है तो वापस पाने के लिए आपकी ये तीन में से जो भी चीज खराब आपको लगती है जिसकी वज़ा से वो गए है वो चीज आपको ठीक करने है, कैसे ठीक करेंगे, समझ लिजे कि पैसों के मामले में कोई दिक्कत हुई है, तो वापस पैसे पाने के लिए, कमाने के लिए, कोसिस करिए, ऐसा कुछ बनाईए माहुल, नेचर की वज़े से गए तो वो तो तुरंट आप उसका चेंजिस कर सकत हैं, तुरंट अगर गुसे या जिद्दीपन की वज़े से गए तो आप दिखा सकते हैं, तो ये करिए, और एक चीज ये करिए कि अपने बगवान को थैंक्स करिए, आप जहां भी मानते हो, जहां भी स्रद्दा रखते हैं, उनको थैंक्स करिए, ऐसा करिए एक किस दिन थैंक्स कहने से क्या होगा, आप पहले एक चीज समझ लेते हैं कि हाँ, परिस्तिती का आपने स्विकार कर लिया, फिर आप थैंक्स कह रहे हैं, मतलब आप ये कह रहे हैं कि मुझे पॉजिटिव थिंकिंग आए, थैंक्स कह रहे हैं, मैं आपको थैंक्स कह रहा हूं, आपको ऐसे मौके मिलेंगे तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों वीडियो को देख रहे हैं शारे जीए बीफ रहा जा मजू हूँ लेला जो भी वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए कोई भी सवाल है सुझा हो कमेट बॉक्स बताना ना बुलिए थैंक दोस्तों नो बैटर लेव बैटर